हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने FL Studio के Plugins को Cubase 5 के अंदर कैसे चला सकते हो। जैसे कि यहाँ पे FL Studio का सबसे बेस्ट Plugins है मार्फिन, और आप इस प्लगइन्स से मेलोडी बना सकते हो किसी भी गाने का। और उसके बाद में FL Studio का और भी बहुत सारे Plugins है, उनमें से यहाँ पे आ जाता है एक G M S V S T। इस Plugins की मदद से आप किसी भी गाने का बेसलाइन पैटर्न बना सकते हो। और ये Plugins अगर आप इस Cubase 5 के अंदर चलाना चाहो तो आप कैसे यूज कर सकते हो, वही हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। जैसे कि मार्फिन VST है, ये FL Studio का Plugins है और मैं इसको यूज कर रहा हूँ अपने Cubase 5 के अंदर। तो इस तरीके से और भी VST जो आप यूज करना चाहते हो अपने FL Studio के Plugins को Cubase 5 के अंदर, तो आप इस वीडियो को देख करके आप चलाना सीख सकते हो। तो इसके लिए मैं यहाँ पे एक Plugins लूँगा, जैसे कि G M S V S T है, और इस Plugins को अपने इस FL Studio के Plugins को अपने इस Cubase 5 के अंदर ऐड करके दिखाऊंगा। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो मैं ऐड VST किया तो यहाँ पे देख सकते हो G M S V S T का कोई भी Plugins यहाँ पे नहीं है। तो इसके लिए करना क्या होगा, आपको यहाँ पे आ जाना होगा this PC में, और उसके बाद में यहाँ पे आपको दिख जाएगा लोकल डिस्क सी, यानी कि सी ड्राइव में चले आना। उसके बाद में प्रोग्राम फाइल छियासी दिखेगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना होगा। और उसके बाद में यहाँ पे आपको दिख जाएगा इमेज लाइन, यहाँ पे ओपन करना है। फिर FL Studio 20 को ओपन करना है और उसके बाद में यहाँ पे दिख जाएगा Plugins, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। और उसके बाद में फ्रूटी के ऊपर क्लिक करना है, फिर यहाँ पे जनरेटर्स के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे Plugins दिख जाएंगे। जैसे कि मैंने मार्फिन VST को ऑलरेडी अपने Cubase 5 के अंदर डाल रखा है, और मैं यहाँ पे जो नेक्स्ट Plugins है G M S V S T, इसको मैं डालूंगा अपने Cubase 5 के अंदर। तो इसको यहाँ से आपको कर लेना है कॉपी। कॉपी करने के बाद में फिर से आपको आ जाना है प्रोग्राम फाइल छियासी में, और अब आपको आना है यहाँ पे स्टेनबर्ग में। स्टेनबर्ग में आने के बाद में यहाँ पे दिख जाएगा Cubase 5, इसके ऊपर क्लिक कर देना है और उसकी इसी के अंदर आपको दिख, दिख जाएगा VST Plugins। तो इसमें आपको वही Plugins को यहाँ पे पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पे पेस्ट हो जाने के बाद में यहाँ पे थोड़ी देर आपको वेट करना है। जो भी Plugins डालना चाहते हो FL Studio के Plugins को अगर Cubase 5 के अंदर डालना चाहते हो तो यहाँ पे VST Plugins में डाल देना है। और डालने के बाद में अपना Cubase 5 ओपन करना है, यहाँ पे आ जाना डिवाइस पे, फिर प्लगइन इन्फॉर्मेशन, और उसके बाद में यहाँ से अपडेट कर देना है कि जो भी सारे Plugins हो गए यहाँ पे स्कैन हो जाएंगे। और स्कैन होने के बाद में सारे Plugins यहाँ पे शो करने लग जाएंगे। उसके बाद में यहाँ पे राइट क्लिक करना है, ऐड इंस्ट्रूमेंट पे क्लिक करना है, फिर यहाँ पे आ जाना है। तो G M S V S T आ चुका है, मैंने आपको पहले दिखाया था, दिखाया था कि ये Plugins पहले नहीं है, केवल मार्फिन VST था। अब यहाँ पे G M S V S T आ चुका है। अब इसके बाद में क्या करना है, यहाँ से खोल लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं FL Studio का जो Plugins है आपके Cubase 5 में यहाँ पे शो हो रहा है। आप इसको FL Studio के Plugins को आप अपने Cubase 5 के अंदर यूज कर सकते हो। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा Plugins है और इससे आप मेलोडी, जो मार्फिन का VST है, इससे आप मेलोडी तैयार कर सकते हो और ये जो G M S V S T है, इससे आप बेसलाइन पैटर्न तैयार कर सकते हो। ये दोनों और भी बहुत सारे जो Cubase पे जो FL Studio के Plugins हैं, उनको आप इस FL Studio के Plugins को अपने इस Cubase 5 के अंदर यूज कर सकते हो। दोस्तों, अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा।